नमस्ते दोस्तों, आपके अपने channel amazing taste of India में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत टेस्टी साबूदाना की खीर बनाने जा रही हूँ। इस खीर को बनाना बहुत आसान है, कम समय में झटपट बनकर तैयार हो जाती है, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप इस खीर को व्रत में भी इंजॉय कर सकते हैं, बिना व्रत के भी इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने आधा कप साबूदाना लिया है। ये मीडियम साइज़ वाला साबूदाना है, सभी जगह पर आसानी से मिल जाता है। सबसे पहले साबूदाना को एक बड़े बर्तन में डाल देंगे और इसे तीन से चार बार हमें अच्छी तरह से धोकर तैयार कर लेना है, क्योंकि जो साबूदाना के ऊपर एक्स्ट्रा स्टार्च होता है वो निकल जाएगा तो आपकी खीर बनाते समय बर्तन में चिपकेगी नहीं और फटेगी नहीं। तो इस तरह से हमने इसे हल्का हल्का रब करते हुए एक बार धोकर तैयार कर लिया है और इस धुंधले सफ़ेद पानी को ड्रेन आउट कर देंगे और इसी तरह से फिर से दो से तीन बार हमें अच्छी तरह से धोकर तैयार कर लेना है। तो मैं इसे एक बार और इस तरह से धोती हूँ, इस पानी को फेंक देंगे और फिर से इसे हमने दो बार धोकर तैयार कर लिया है। तो टोटल हमने इसे चार बार धोकर तैयार कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे आधे घंटे तक फूलने के लिए छोड़ देंगे। जब तक साबूदाना फूल रहा है तब तक चलिए दूध गर्म कर लेते हैं। तो दूध गर्म करने के लिए हमने पैन को गैस पर रख दिया है। अब मैं इसमें एक लीटर फुल क्रीम दूध डाल रही हूँ। मैं इसमें फुल क्रीम दूध डाल रही हूँ। आप फुल क्रीम या टोंड कोई भी दूध ले सकते हैं जो आपके घर में अवेलेबल हो, आप उसे ले सकते हैं। जब तक दूध गर्म हो रहा है तब तक चलिए खीर के लिए थोड़ा सा ड्राई फ्रूट भूनकर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैं पैन में एक टेबल स्पून देसी घी डाल रही हूँ। घी को मेल्ट होने देंगे। इसके बाद पाँच से छः दाने काजू के, पाँच से छः दाने बादाम के और थोड़ा सा सूखा नारियल है। सभी ड्राई फ्रूट को एक से डेढ़ मिनट तक लो फ्लेम पर भूनकर तैयार कर लेंगे। जैसे ही इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा तो इसे कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं ड्राई फ्रूट भूनकर तैयार हो गया है। अब कढ़ाई में जो घी बचा हुआ है, इसी घी में जो हमने पहले से साबूदाना आधे घंटे के लिए भिगा कर रखा था वो अब फूल चुका है। तो इसी घी में ये साबूदाना भूनकर तैयार कर लेंगे। साबूदाना को डाल देते हैं। गैस के फ्लेम को मीडियम रखते हुए लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट तक साबूदाना को भूनकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से साबूदाना अगर थोड़ा सा भूनकर खीर बनाएंगे तो खीर एकदम रबड़ीदार बनकर तैयार होगी और न ही फटेगी न ही चिपकेगी। तो अब हमारा साबूदाना भी भूनकर तैयार हो गया है। तो जो पहले से उबला हुआ दूध है हमने उबालने के लिए रखा था, ये उबल चुका है।
इसे साबूदाना में मिला देंगे और लगातार चलाते हुए खीर को गाढ़ा होने तक हमें पका लेना है। जब एक बार इसमें उबाल आ जाए तो आप गैस के फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा और लगातार चलाते हुए खीर को गाढ़ा होने तक हमें पका लेना है। इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, क्योंकि जैसे जैसे खीर ठंडी होती है वैसे वैसे और गाढ़ी होती जाती है। तो अब साबूदाना अच्छी तरह से पक गया है। आप देख सकते हैं साबूदाना पक के ऊपर आ गया है। यही इसकी पहचान होती है कि जब साबूदाना पक जाता है तो वो ऊपर आ जाता है और खीर काफ़ी गाढ़ी भी हो गई है। तो अब मैं इसमें चार चम्मच चीनी डाल रही हूँ। मीठा आप अपने अनुसार थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। चीनी को पूरी तरह से घुल जाने तक फिर से खीर को पकाकर तैयार कर लेंगे। अब गैस के फ्लेम को कभी मीडियम रखिएगा, कभी लो रखिएगा और चीनी को पूरी तरह से घुल जाने तक हमें पका लेना है। चीनी पूरी तरह से घुल गई है तो अब इसमें एक चौथाई चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे और जो ड्राई फ्रूट हमने पहले से भून कर रखा था उसे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, इसे भी डाल देंगे। ड्राई फ्रूट और इलायची का पाउडर डालने के बाद भी एक से डेढ़ मिनट तक लो फ्लेम कभी रखते हुए, कभी मीडियम फ्लेम रखते हुए खीर को पका लेंगे, जिससे इलायची का पूरा फ्लेवर खीर के अंदर आ जाए। अब खीर पक चुकी है, गैस के फ्लेम को बंद कर देते हैं। चलिए खीर को सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारी कितना बढ़िया एकदम रबड़ी जैसी दानेदार खीर बनकर तैयार हुई है। इसके एक एक दाने अलग अलग हैं, बिल्कुल मोतियों की तरह। और आपने देखा कि इस खीर को बनाना कितना आसान है, कम समय में झटपट बनकर तैयार हो जाती है, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप इस खीर को व्रत में भी और बिना व्रत के भी आप इसे इंजॉय कर सकते हैं, किसी मेहमान के आने पर भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अगर हमारे साबूदाना के खीर की रेसिपी और इसे बनाने का तरीका आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कमेंट्स के साथ फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे कि मेरा मोटिवेशन लेवल बना रहेगा और मैं आपके लिए नई नई रेसिपी लेकर आती रहूँगी। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, अपना ध्यान रखिएगा।